अलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में बात करूंगा इसके फंडमेंटल्स के बारे में इसके टेक्निकल्स के बारे में बात करूंगा मैं जवाब दूँगा कि यह जो शेर है यह मल्टिवेगर बन सकता है कि नी क्या हम इससे मल्टिवेगर रिटन बना सकते है कि नी क्या लॉंग टम के लिए अच्छा है कि नी इसे बहुत सारे सावलों के जवाब इस वीडियो में देने के कोशिश करूंगा दोस्तों दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे मैं इस तरीके के इंट्रेस्टिंग वीडियो देली मेरे चैनल पर डालता रहता हूं दोस्तों किसी भी शेर के अंदर इंवेश्मेंट करने से पहले हमें उस शेर के पंडामें टेकनलोजी कंपनी है ठीके दोस्तों यह 1988 के अंदर स्तापित की गई थी मुंबई के अंदर दोस्तों इसका में हेडकॉर्टर जो है वो पूने के अंदर है पूने के अंदर इसका में हेडकॉर्टर है दोस्तों और इसको स्तापित किया था अनिल अगरवाल इन्होंने और यूनिक बिजनेस है दोस्तों दोस्तों यूनिक बिजनेस इन दे सेंस यह जो कंपनी है दोस्तों यह ऑप्टिकल फाइबर में काम करती है ऑप्टिकल फाइबर और के अंदर काम करती है हाई स्केल नेटवर्क डिजाइन के अंदर काम करती है दोस्तों यह ऑप्टिकल यी Wires, cables use की जाते हैं, जो light की speed से actually internet transmit होता है, उसके लिए actually optimal fiber जो है वो यूज़ किया जाता है, पूराने जो cables थे जो से, उसके through उतना speed नहीं मिलता पहता था, तो optical fiber जो है वो light के speed से actually internet transmit करती है उसी वज़ा से actually उसके अंदर से हमें GBPS में GBPS में internet speed मिलता है दोस्तों तो इसके अंदर यह optical fiber के अंदर as of now इंडिया के अंदर इनकी monopoly है दोस्तों इन monopoly है और दोस्तों के manufacturing unit जो है वो छे जगह पर हैं इंडिया युनाटे स्टेट चाइना ब्राजील इतली और मिडल इस्ट एंड यूरोप के अंदर तो यह main income बिजनेस है जिससे उनका revenue आता है दोस्तों इसके अलावा यह जो श्टरलाइट टेक्नोलोजी है दोस्तों यह स्टरलाइट टेक्नोलोजी है वो software में भी यहां पर पोकस करती है software के अंदर software services के अंदर as of now तो software services की बात की जाए तो software services में इनका अभी as of now बहुत जादा revenue नहीं आ रहा है ऐसे समझ लिजिए कि company का 80% जो revenue आता है वो optical fiber से आता है और जो सिर्फ 25-30% revenue जो है वो software services से आता है और company ने यह actually declare किया हुआ है कि company आगे जाके जो हैं वो software services के अंदर भी उनका presence लाने वाली है दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस company के कुछ key points के बारे में दोस्तों अगर कि कुछ key points की बात की जाएं तो दोस्तों यह small cap company दोस्तों 6000 करोड का market calculation है इसका पी देखे तो बहुत सस्ता है 15 का पी है dividend यह ठीक टाक अच्छा देती है 2.14 का dividend देती है price to book ratio जो है वो 3.26 का है दोस्तों यहाँ पर देखते हुए हम ऐसा लग रहा है कि company जो है काफी सस्ती है दोस्तों काफी सस्ते में यह company का share हमें बिल रहा है दोस्तों यहाँ पर देखे तो 4% की तेजी रही है आज के दिन यह साल का data देख लेते हैं दोस्तों एक साल में 8% का return दिया है जो कि ठीक टाक हैं दोस्तों bank से तो बहतर ही है 5% का data देखते हैं 5 सालों का अगर data देखते हैं तो यहाँ पे बहुत ही massive return बना कि दिया है company ने 153 153% return दिया है बना कि इसका मतलब यह दोस्तों दो गुना से भी द सालों में 6% का return मिलता दूस्तों वीस सालों में 6%, return मिलता दूस्तों आफ देख लेते किसी ने 5 सालों एक इसके अंदर sip की हो थी तो उसको 22% return मिलता दूस्तोंASE अब देख लेते price forecast इसको अनलाइस किया हुआ है और 67 इसको बाई की रेटिंग दे रहे हैं दोस्तों हाइर रीटन एक्सपेक्टेशन है हाइर साइड में वह 187 तक जा सकता है और 14 पसंट उपर जा सकता है में रहा तो यहां से नीचे जा सकता है और 162 के लेबल दिखा सकता है लोवर साइड यहां पर 134 पे लोवर्साइड है और 106 रुपीज हो डोस्तों यहें पसंड नहीं आ रहा हैả兩। बहुत ज्यादा है और जे रिवर्ड है वह कम है मतलब इसका मतलब simple है दोस्तो higher side 14 की है lower side 34 की है दोस्तो higher side जाधा होनी चाहिए मतलब reward जाधा होना चाहिए risk कम होना चाहिए तभी मुझे share अच्छा लगता है दोस्तो अब देख लेते हैं इसके financials कैसे हैं दोस्तो financial अगर देखें तो higher than industry revenue growth काफी अच्छा दिख रहा है दोस्तों यहां पर अब देख लेते net income नेट इंकम भी 334 क्रोड था और अभी 2020 में 433 क्रोड हो गया जो की ठीक ठाक है earning per share भी यहां पर बढ़ता हुआ दिख रहा है मगर पिछले साल के मुकाबले earning per share जो है वो कम है दोस्तों और even एंधान सेम नेट इंकम भी में भी शेयर्टी कैस प्लो देख लेतें कंपणी के पास कितना उस थी कैश्प्लोव क्रोड का कंपणी के पास है जो कि अच्छी बात है इसको और देख लेते जो तो बोन नहें इसके क्वेटीने अगर देखे तो के बाद स्टर्लेट टेक्नोलोजी में स्टर्लेट टेक्नोलोजी ने किया हुआ है आप देख लेते हैं होल्डिंग पैटन होल्डिंग बहुत इंपोर्टन होते हैं दोस्तों का रीज़न यहां कि mutual fund foreign investor उन लोगो सबसे पहले पता चल जाता है कि company के अंदर बिक्वाली करने या long term के लिए रखना है दोस्तों mutual fund और जो foreign investor होते हैं उनके पास हजारों क्रोड रुपए होते हैं हजारों क्रोड लाखों क्रोड रुपए होते हैं जो शेयर मार्केट में वो लोग investment करते हैं यहां पर देखें तो promotor के पास 54% की holding है mutual fund के पास 4% की holding है domestic institute के पास 6% की holding है foreign institute के पास 3% की holding है other parties मतलब आप जैसे मरेजर से रीटेल निवेशक उनके पास 34.65% की holding है mutual fund इसके अंदर थोड़ से बिक्वाली की है यह फाय का डेटा देख लेते यह फाय ने इसके अंदर बिक्वाली की है दोस्तों आप देख लेते आधर पार्टी का डेटा दोस्तों मैं हमेशा देखता हूं कि mutual fund और foreign investor जब बेसते हैं तो आधर पार्टी वाले लोग खरीद लेता है कि यहां पर सेम चीज़ हुई है आधर पार्टी ने उसको खरीद लिया है उच्छे भाव पर अब देख लेते कौन से रेट पर है एक्चुली दोस्तों मैं इस प्राइस पर यह जो प्राइस चल रही है बहुत ज्यादा उपर द़र भी है मुझे इस प्राइस से मैं किसी को सज Judy स्नि करूंगा कि कि की कोयद एंदर अंतर करstep दोस्तों मैं यह सजक्रिस करूंआ कि 120 नीचे आप इसके अन्दर Okay कर सकते 120 रुपए के नीचे और फो सके तो एक से साथ 100 रुपए के नीचे अगर बाइंकी तो और भी अच्छा होगा कुछ लोग कहेंगे कि यह रेट आएगा नहीं कभी 100 रुपए के नीचे वाला दोस्तों यहां पर आप मैं ऐसे रेट्स क्यों बता रहा हूं दोस्तों यहां पर देख लीजिए यह शेयर बीस सालों तक नहीं चला फिर एक बार चला एक साल के लिए चला एक साल में तुछ मेने के लिए चला और उसके बाद वो गिर गया है दोस्तों यहां पर जिसने यहा हालत क्या होगी दोस्तों आप सोचिए जाना गिरते हुए भी रिटेल निवाश को ने इसको खरीदा होगा और आभी भी 20 सालों तक उन्हें ने पकड़ के बैठे होएं होंगे कि यह शेयर का भाव बढ़ेगा दोस्तों यह जो है ना यह रेट्स 15-16 रुपए के जो रोड़ की कंट्रोल में है ऐसा मुझे लग रहा है दोस्तों तो मैं यह सज्जेस करूंगा कि आप इस शेयर के अंदर अगर बाइंग करने है तो कम रेट के अंदर कर ये और पैसा जो है बहुत कम लगई आपके पोर्टपोलियो का एक परसंट से भी कम पैसा इसके अंदर लगए तो थैंक यो सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो